जय हिंद एवरीवन। बहुत सारे लोगों को इस महीने में 21 तारीख को जो nepa की खुली भर्ती कराई जाने वाली है उसके बारे में पता होगा, लेकिन ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनको nepa की खुली भर्ती के बारे में कुछ भी नहीं पता है। आप पूरे भारत में किसी भी राज्य से हो, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, अगर आप सिंपल 10 पास हो तो आप सभी लोगों के लिए आज से कुछ दिन पहले सितंबर में ही nepa की भर्ती का Notification निकाला गया था और उस टाइम भी मैं एक वीडियो बनाकर आप लोगों को बताया था कि नवंबर में nepa की भर्ती होने वाली है। और ये जो nepa की भर्ती है ना, इसका वर्दी वर्दी काफ़ी अच्छा मुझे लगता है, इसलिए इसके ऊपर मैं वीडियो बनाता हूँ। तो जितने लोगों का मन होगा यहाँ पर भर्ती देखने जाने के लिए, वो लोग पूरा का पूरा वीडियो जरूर देखना, क्योंकि कुछ ऐसी बातें हैं जो आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। कैसे लोगों को वहाँ पर भर्ती देखने जाना चाहिए, कैसे लोगों को वहाँ पर भर्ती देखने नहीं जाना चाहिए, मैं वहाँ पर भर्ती देखने जाऊँगा या नहीं जाऊँगा, सारी चीज़ें इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा। थोड़ा सा भी आप लोगों को कन्फ्यूजन नहीं होगा। सबसे पहला नंबर तो ये जो nepa की भर्ती कराई जाने वाली है ना, ये मेघालय में कराई जाने वाली है और ये भर्ती हर साल निकाली जाती है। इसमें कहीं भी ऑनलाइन कराने का जरूरत नहीं है, कोई भी ऑफलाइन फॉर्म भरने का जरूरत नहीं है। ये खुली भर्ती है, ओपन भर्ती है और all india के लिए है। इसमें जब भर्ती देखने जाओगे ना तो अपना हाई स्कूल का मार्कशीट, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, उसके बाद से आधार कार्ड और एक ऑफलाइन फॉर्म है, वो फॉर्म मैं अपने टेलीग्राम चैनल में भेज दूंगा। मेरा टेलीग्राम चैनल nilesh vlogs के नाम से है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और अबाउट में भी आप लोग को मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो वहाँ से आप लोग को वो वाला फॉर्म मिल जाएगा जो फॉर्म लेकर भर्ती देखने जाना है। तो उस फॉर्म को आप लोगों को पहले भर लेना, नहीं तो वहाँ पर जब भर्ती देखने जाना तो बहुत सारे लोग वहाँ पर भर्ती देखने आए होंगे, तो वो लोग वो फॉर्म भरे होंगे, तो वहाँ पर भी उस फॉर्म को भर सकते हो, ठीक है ना। इसमें सबसे पहले दौड़ कराया जाएगा, लड़कों का दौड़ 1600 मीटर का कराया जाएगा जिसमें 6 मिनट का टाइमिंग मिलेगा क्योंकि वो पहाड़ी एरिया है। और लड़कियों का दौड़ 1000 मीटर कराया जाएगा, मतलब 1 किलोमीटर कराया जाएगा और लड़कियों को भी मतलब 6 मिनट का टाइम मिलेगा। दौड़ होने के बाद हाई जंप होगा, उसके बाद से लॉन्ग जंप होगा, उसके बाद से नॉर्मल मेडिकल होगा, जैसे बैरिकोज वेरिकोज देखा जाएगा, फ्लैट फुट देखा जाएगा और भी दो चार बातें Notification में लिखी गई थी। उसके बाद से आपका पेपर कराया जाएगा और जो पेपर कराया जाएगा ना, 100 क्वेश्चन रहेंगे 100 नंबर के और इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। तो जो भी प्रोसेस है सारी चीज़ें मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ। चलते हैं पहले इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर और ऑफिशियल वेबसाइट से ऑफिशियल Notification डाउनलोड करेंगे। टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़ पाते हैं उन लोगों के लिए बोल रहा हूँ कि वो लोग WhatsApp चैनल में जरूर जुड़ जाना, ठीक है ना। तो चलते हैं पहले गूगल बाबा का सहारा लेकर nepa का ऑफिशियल Notification डाउनलोड करते हैं।
के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के लिए गूगल पर आकर आप लोग को nepa लिखकर सर्च मारना पड़ेगा। जैसे ही गूगल पर nepa लिखकर सर्च मारोगे वैसे आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर लिखा रहेगा नॉर्थ ईस्टर्न पुलिस एकेडमी। अब नॉर्थ ईस्टर्न पुलिस एकेडमी पर आप लोग को क्लिक करना है और जैसे ही नॉर्थ ईस्टर्न पुलिस एकेडमी पर क्लिक करोगे वैसे nepa का ऑफिशियल वेबसाइट खुल के आप लोग के सामने आ जाएगा।
ये रहा nepa का ऑफिशियल वेबसाइट और यहाँ पर इसके वर्दी को भी दिखाया जाता है। देख सकते हो nepa के ऑफिशियल वेबसाइट पर इसके वर्दी को भी दिखाया जाता है। शानदार मुझे ये वाला वर्दी लगता है, इस वर्दी का तो मैं दीवाना हूँ। अभी आप लोग ट्रेनिंग का फोटो देखना, ट्रेनिंग का फोटो भी इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर दिखाया गया है। ये रहा ट्रेनिंग का फोटो। तो जिस तरह से indian army में ट्रेनिंग होता है उसी तरह से इसमें भी ट्रेनिंग का फोटो दिखाया जा रहा है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। अभी चलते हैं नीचे, इसका Notification डाउनलोड कर लेते हैं। एक बार मैं इस Notification को डाउनलोड किया था, लेकिन दोबारा मैं इस Notification को डाउनलोड करने जा रहा हूं ताकि आप लोगों को भी दिखे कि मैं कहां से Notification को डाउनलोड कर रहा हूं। देखो यहां से Notification डाउनलोड होता है। ये जो न्यूज़ एंड इवेंट्स लिखा गया है ना, तो यहाँ से कोई भी न्यूज़ डाउनलोड होता है, लेकिन यहाँ अभी न्यू न्यू न्यूज़ दिखाया जा रहा है। और nepa का जो Notification है वो सितंबर में ही निकाला गया था। तो क्लिक here पर क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक here पर क्लिक करेंगे ना, तो मतलब जितना भी पुराना Notification है वो पूरा का पूरा Notification खुल के आप लोग के सामने आ जाएगा। यहाँ से आप लोग देख सकते हो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट 2023, तो ये वाला 2023 वाला भर्ती का Notification है। तो इस पर आप लोग को क्लिक करना है और जैसे इस पर क्लिक करोगे, डाउनलोड पर क्लिक करोगे, वैसे nepa का ऑफिशियल Notification खुल के आप लोग के सामने आ जाएगा। देखो यहाँ पर साफ साफ बताया जा रहा है कि ये Notification सितंबर में ही रिलीज करके बता दिया गया था कि नवंबर में nepa की भर्ती है। तो अभी इस Notification में जितना इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा गया है वो सारी चीज़ें मैं आप लोग को समझा दे रहा हूँ। और जितने लोग को भर्ती देखने जाना होगा ना, तो वीडियो को थोड़ा सा भी भागा कर नहीं देखना, पूरा वीडियो देखना, सारी चीज़ें समझ लेना, तब जाकर यहाँ पर भर्ती देखने जाना। एक एम टी एस कुक का पोस्ट निकाला गया है, एक एम टी एस धोबी का पोस्ट निकाला गया है और एक लाइफ गार्ड का पोस्ट निकाला गया है और नीचे एक है कांस्टेबल और मोटर मैकेनिक का पोस्ट निकाला गया है। तो किसमें कितना पास मांगा है और किसका भर्ती कब कराया जाएगा, किसमें कितना एज मांगा है, शॉर्टकट में आप लोग देख लो। एम टी एस कुक वाले में सिंपल दस पास मांगा है, ठीक है ना। और यहाँ पर अदर क्वालिफिकेशन के बारे में बताया गया है, मतलब बोला गया है कि खाना बनाने के बारे में आपके पास नॉलेज होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, यहाँ पर बताया गया है। उसके बाद से आपका मिनिमम एज अट्ठारह साल होना चाहिए और मैक्सिमम एज पच्चीस साल होना चाहिए और एज में आपका कैटेगरी के हिसाब से छूट भी मिल जाएगा। अब यहाँ पर बताया जा रहा है एम टी एस धोबी वाले में, तो इसमें भी सिंपल दस पास मांगा है और अदर क्वालिफिकेशन में मांगा गया है कि नॉलेज ऑफ वॉशिंग है, मतलब कपड़ा धोने के बारे में आपके पास नॉलेज होना चाहिए। और जैसे ट्रेड टेस्ट भी इसमें होगा ना, तो आपको ट्रेड टेस्ट पास करना पड़ेगा, वहाँ पर कपड़ा धुलाया जा सकता है, सरफ का नाम पूछा जा सकता है और कुक वाले में भी खाना का नाम पूछा जा सकता है, मसालों का नाम पूछा जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर लिखा गया है कि must have qualified in trade trade test, ठीक है ना। तो इसमें ट्रेड टेस्ट भी होगा। तीसरा नंबर पर लाइफ गार्ड दिया है, इसमें भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन सिंपल दस पास मांगा है, लेकिन दस पास के साथ साथ यहाँ पर सर्टिफिकेट के बारे में बोला गया है और ऊपर सर्टिफिकेट के बारे में नहीं बोला गया था। इसमें बोला जा रहा है कि सर्टिफिकेट इन स्विमिंग है, मतलब स्विमिंग का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, स्पोर्ट का सर्टिफिकेट होना चाहिए और दो साल का मतलब आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, आप प्रैक्टिस किए हो उसका मतलब पूरा का पूरा प्रूफ होना चाहिए, ठीक है ना। तो लाइफ गार्ड वाले में मांगा गया है और इसमें मिनिमम एज अट्ठारह साल मांगा गया है, मैक्सिमम एज पच्चीस साल मांगा गया है और इसमें भी मतलब ए जैसे कैटेगरी के हिसाब से एज में छूट मिल जाएगा।
अब यहाँ पर कांस्टेबल मोटर मैकेनिक के बारे में बताया गया है, तो इसमें भी सिंपल दस पास मांगा है और इसमें तो दस पास के साथ साथ डिप्लोमा उपलोमा मांग दिया है, तो वो लोग अपना देख लेंगे, ठीक है ना। इसमें मिनिमम एज अट्ठारह साल होना चाहिए और मैक्सिमम एज सत्ताईस साल होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं इसमें हाइट कितना लगेगा। तो देखो आप पूरे भारत में किसी भी राज्य से हो, अगर जनरल कैटेगरी से आते हो या एस सी कैटेगरी से आते हो या ओबीसी कैटेगरी से आते हो, तो लड़कों का हाइट एक सौ सत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए और लड़कियों का हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होना चाहिए। एस टी कैटेगरी से आते रहोगे तो फिर लड़कों का हाइट एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए और लड़कियों का हाइट एक सौ पचास सेंटीमीटर होना चाहिए। और जितने लोग मतलब जैसे पहाड़ी क्षेत्र से आते हैं, आसाम उसाम से आते हैं, और भी बहुत सारे राज्यों का नाम यहाँ पर दिया है, गोरखा दिया है, और भी बहुत सारे राज्यों का नाम दिया है, कुमाऊँ दिया है, डोगरा दिया है, तो वो लोग अपना देख लेंगे। उन लोगों का हाइट तो बहुत कम मांगा जाता है, वो लोग अपना हाइट देख लेंगे, ठीक है ना। नॉर्मल चेस्ट अस्सी सेंटीमीटर होना चाहिए और फुलाना चाहिए पाँच सेंटीमीटर, और एस टी वालों का नॉर्मल चेस्ट छिहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए और इन लोगों को भी पाँच सेंटीमीटर फुलाना है। और ये तो पहाड़ी क्षेत्रों के लिए है, जैसे गोरखा वोरखा वालों लोगों के लिए है, तो वो लोग अपना देख लेंगे। अब यहाँ पर बोला गया है कि कांस्टेबल बैंड, कांस्टेबल बैंड का भी भर्ती निकाला गया है, तो इसमें सिंपल दस पास होना चाहिए। आर्मी में जो म्यूजिशियन का भर्ती होता है ना, शायद उसी भर्ती के बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है। म्यूजिशियन के बारे में आपके पास नॉलेज होना चाहिए, मतलब जो बिगुल उगुल बजाया जाता है उसके बारे में आपके पास नॉलेज होना चाहिए। और इसमें मिनिमम एज अट्ठारह साल मांगा गया है और मैक्सिमम एज सत्ताईस साल मांगा गया है। पूरा का पूरा Notification मैं अपने टेलीग्राम चैनल में भेज दूंगा। मेरा टेलीग्राम चैनल nilesh vlogs के नाम से है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और अबाउट में भी मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। और WhatsApp चैनल में भी आप लोग जुड़ जाना, WhatsApp channel A N D C के नाम से है, WhatsApp चैनल का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। कोई भी भर्ती निकाली जाएगी तो आप लोग को WhatsApp चैनल में भी मिलता रहेगा, ठीक है ना। बात कर लेते हैं कि इसमें दौड़ किस तरह से कराया जाएगा। तो देखो constable band, constable GD, constable MT mechanic का जो दौड़ होगा, इसमें लड़कों का दौड़ सोलह सौ मीटर का कराया जाएगा, ठीक है ना। और टाइमिंग यहाँ छः मिनट दिया गया है, लेकिन टाइमिंग तो ज़्यादा लिखा जाता है, थोड़ा बहुत कम भी टाइमिंग मिल सकता है, लेकिन पहाड़ी क्षेत्र रहेगा तो पूरा का पूरा टाइमिंग मिलेगा, ठीक है ना। और फीमेल का जो दौड़ होगा एक हज़ार मीटर होगा, मतलब एक किलोमीटर उन लोगों का फीमेल लड़कियों का दौड़ कराया जाएगा और छः मिनट का उन लोगों को भी टाइमिंग मिलेगा। उसके बाद से दौड़ होने के बाद आप लोग का लॉन्ग जंप होगा जो कि ग्यारह फुट होगा और तीन चांस मिलेंगे, और लड़कियों का नौ फुट लॉन्ग जंप होगा और इन लोगों को भी तीन चांस मिलेंगे। उसके बाद से आप लोग का हाई जंप होगा, तो इसमें भी मतलब आप लोग देख सकते हो साढ़े तीन फुट लड़कों का हाई जंप होगा और लड़कियों का तीन फुट होगा और आ, मतलब तीन तीन चांस मिलेंगे, ठीक है ना। उसके बाद से नीचे यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड एग्जामिनेशन के बारे में बताया गया है। बोला गया है कि the candidate must not have knock knee flat foot varicose है, मतलब वो मेडिकल के बारे में बता रहा है कि आपके मतलब पैर में जैसे कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, वैरिकोज नहीं होना चाहिए, फ्लैट फुट नहीं होना चाहिए, नोक नी नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखना। अब पेपर में क्या क्या पूछे जाएंगे, पेपर में टोटल सौ प्रश्न रहेंगे सौ नंबर के, ठीक है ना, सौ क्वेश्चन रहेंगे सौ नंबर के। यहाँ पर बताया गया है जनरल अवेयरनेस, जनरल नॉलेज से पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के, और जनरल मैथमेटिक्स मतलब मैथ के 25 क्वेश्चन 25 नंबर के, और जनरल रीजनिंग के 25 क्वेश्चन 25 नंबर के, और जनरल इंग्लिश के 25 क्वेश्चन 25 नंबर के, और दो घंटे का आप लोग का टाइमिंग मिलेगा, ठीक है ना। और इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। यहाँ पर लिखा गया है कि there will be no negative marking, मतलब कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। और जो पेपर कराया जाएगा दस के लेवल का पेपर कराया जाएगा, यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है, ठीक है ना। Notification आप लोग एक बार अपने तरफ से अच्छे से देख लेना, ठीक है ना। और जब आप लोग भर्ती देखने जाओगे तो यही वाला फार्म भर के आप लोग को लेकर जाना है, पहले कोई फार्म नहीं भरना है, मतलब यही वाला फार्म भर के भर्ती देखने जाना है आप लोग को। ये पूरा फार्म आप लोग को टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा और WhatsApp चैनल में भी ये फार्म मिल जाएगा। फार्म को भरने में आप लोग को ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पर एक फोटो चिपकाना है और अपना नाम लिखना है, अपने पिताजी का नाम लिखना है, अपना नेशनलिटी लिखना है। तो ये सारी चीज़ें आसान है, ठीक है ना। इसको आप लोग आसानी से कर दोगे। इसी कैटेगरी से आते हो, आपके कैटेगरी में कितना वैकेंसी निकाला गया है उसको यहाँ पर देख लेना। all india के लिए यहाँ पर दस वैकेंसी निकाली गई है और इसका सैलरी काफ़ी अच्छा खासा है, सैलरी में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। आपके कैटेगरी में कोई वैकेंसी नहीं होगा। यहाँ पर भर्ती देखने जाना चाहते हो तो फिर आप जनरल से जा सकते हो, जनरल से कोई दिक्कत नहीं होगा। और भर्ती कहाँ पर देखने जाना है, इक्कीस तारीख ग्यारहवां महीना सन दो हज़ार तेईस को ये भर्ती कराया जाएगा ना। पाँच नंबर में जगह का नाम बताया गया है, यहीं पर ये भर्ती होगा, ठीक है ना। मेघालय में भर्ती होगा और पूरा का पूरा पिन कोड उनकोड दिया है, North Eastern Police Academy Umsning district R I, और यहाँ पर दिया है बोई मेघालय पिन, और यहाँ पर उन्यासी इकतीस तेईस, यहाँ पर ये भर्ती कराया जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को जाना पड़ेगा।
जो लोग पूरा वीडियो देखे होंगे उन लोगों को इस महीने में इक्कीस तारीख को नॉर्थ ईस्टर्न पुलिस एकेडमी की जो भर्ती होने वाली है उसके बारे में सारी चीज़ें आसानी से पता चल गई होंगी। मैं वीडियो के शुरुआत में ही बताया था। देखो मेरा गला थोड़ा ख़राब है मेरे भाई, और दो तीन दिनों से ख़राब है, गर्म पानी पी रहा हूँ तभी भी सही नहीं हो रहा है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पूरा पूरा चेहरा का हुलिया चेंज हो गया है। और अब तो मेरा ये पूरा का पूरा हालत ख़राब हो जाएगा क्योंकि रनिंग वनिंग करना स्टार्ट कर दिया है, एक्सरसाइज एक्सरसाइज करना स्टार्ट कर दिया है। तो आप लोग आवाज़ पर नहीं जाना, ठीक है ना, इस पर आप लोग नहीं जाना। मैं आप लोग को शुरुआत में बताया था कि आप लोगों को बताऊँगा कि कैसे लोगों को भर्ती देखने जाना चाहिए और कैसे लोगों को भर्ती देखने नहीं जाना चाहिए, और मैं भर्ती देखने जाऊँगा या नहीं जाऊँगा, तो ये भी आप लोग जान लो, ठीक है ना। इसमें बोला गया है कि लड़कों का हाइट एक सौ सत्तर सेंटीमीटर मांगा गया है, जैसे जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। मतलब जिन लोगों का हाइट कम आ गया है उन लोगों का हाइट है अच्छा खासा हाइट है और वो लोग पढ़ने में थोड़ा बहुत अच्छे खासे हैं, तो उन लोगों को जाना चाहिए, क्योंकि काफ़ी दूर जाना है, मेघालय जाना है, जहाँ पर जाना है वहाँ का पिन कोड उनको सारी चीज़ें आप लोगों को बता दिया हूँ। और जिन लोगों का हाइट एकदम बॉर्डर पर आता है ना, कभी फिट होते हैं कभी अनफिट होते हैं, तो वो लोग उतना दूर नहीं जाएंगे तो सही रहेगा। मेरा हाइट एकदम बॉर्डर पर आता है, कभी काल फिट कर देते हैं सब और कभी काल अनफिट कर देते हैं सब, तो इतना दूर जाऊँगा और जब हाइट में अनफिट होंगे ना तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा, इसलिए हाइट की वजह से मैं वहाँ पर नहीं जाऊँगा। और ऐसा कोई भी भर्ती निकलता है जिसमें एक सौ सत्तर सेंटीमीटर हाइट रहता है, आप लोगों को बता देता हूँ, और मैं वहाँ पर नहीं जाता हूँ, तो इसके पीछे का एक ही रीज़न रहता है, ज़्यादा दूर रहता है, अगर नज़दीक रहता है तो चला जाता हूँ, ज़्यादा दूर रहता है और हाइट एक सौ सत्तर सेंटीमीटर मांगता है तो सोचता हूँ यार अगर दौड़ वौड़ पास करने के बाद हाइट में चढ़ जाऊँगा तो इतना पैसा वैसा लगेगा, सारे चीज़ नुकसान चला जाएगा, अगर आप लोग का भी सिचुएशन कुछ ऐसा ही होगा ना तो आप लोग नहीं जाना। जिन लोग का हाइट अच्छा खासा होगा, पढ़ने में अच्छे खासे होंगे, तो वो लोग जा सकते हैं। किस कैटेगरी के लिए कितना वैकेंसी है ये मैं आप लोगों को बता दिया हूँ, तो सारी चीज़ें देख कर आप लोग जाना, ठीक है ना। सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बता दिया हूँ और ये पूरा Notification आप लोगों को मेरे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।